कैसे हो आप लोग करियाड़ चम आपका बहुत-बहुत स्वागत है में नाम धरम और आप देखरों मेरा चम करियाड़ा जो तो फॉर्स्ट आम चम को देख रहे है कॉर्णर में जो रेट करता सब्सक्राइब है क्लिक कर लो email ID through login जो चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा और बेल आइकन को ज़रू प्रेस करें ताकि नए वीडियो की notification आप लोग को मिलती रहे आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि civil engineer बनने के क्या-क्या फायदे हैं और क्या-क्या नुकसान है और किनको civil engineer बनना चाहिए इस पूरी वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे तो मैं बता दो दोस्तों जैसे civil engineering जो होता ना एक बंदों में crazy था एक time की नहीं मुझे civil PWD का नाम सुनते थे civil engineer की दमाग ये इस level पे थे तो PWD की market ऐसी थी की मतलब हर बंदा चाहता था कि मैं civil में जाओं एक time अपने civil भी अपने peak point में था जब से real estate peak point में था civil भी अपने peak point में था अभी current time की जो market है civil की थोड़ी down हो गई है मैं आप लोगों के reality बता रहा हूं गुमाने के जोरूत नहीं है जो reality है वो मैं आप लोगों सामने पेस कर रहा हूं civil की market थोड़ी down हो गई लेकिन इतना भी down नहीं है कि हम पढ़के job नहीं ले सकते हैं या कुछ कर नहीं सकते हैं बहुत scope है और जो लोग देखो mentality होती है एक तो होता बंदा सिर्फ पैसा कमाने था मुझे यार यह ब्रांच चाहिए पैसा कमाना उसका मन नहीं है वो लोग कभी मताओ यार कभी civil engineering करने मताओ क्योंकि civil भी एक अपने में बड़ा ब्रांच है और थोड़ा complicated भी है चीजों को समझनी पड़ेगी कि क्या है क्या नहीं है पहले क्या होता था और अब क्या होता है बहुत बदल चुका टाइम और पहले हम देखते हैं civil engineering करकर के PWD या अधर जगहां direct walk-in होता था government job तक में walk-in होता था कि आओ भी या engineering कर लियो और job लग जाएगी अब पूरा scenario change हो चुगा इतना struggle करने होना पड़ेगा आपको नहीं तो चपल तक गिर जाते हैं लोगों के job लेने में तो बहुत critical है मैं demotivate भी नहीं कर रहा हूं बट reality बता रहा हूं आप लोगों के से तो जो लोग challenge accept कर सकते कि नहीं मुझे challenging job accept है वो civil चे करने आए civil से चलिए फायदे भी बताते हैं कि civil engineering करने के क्या-क्या फायदे होते हैं उसके बारे में बात कर लें पहले तो बंदा civil engineering करने के बात ना किसी के अंडर में training कर लेगा ना तो वो खुद का भी काम कर सकता civil engineering के लिए civil engineering में एक तो होता कि अब construction में जा सकते हो designing भी होता है designing में वो 2D pro जो भी होता हो सीख करके किसी building का design अपना बेच सकता है design बना सकता अपना खुद का काम स्टार्ट कर सकता है online काम कर सकता है तो यह सबसे बड़ा plus point जो एक civil engineer का होता है उसके बात जो civil engineer है जो buildings बन रही है उसका contract भी ले सकता कि कैसे बन नहीं क्या material यूज हो रहे कैसे है एंगल कैसा है क्या-क्या work होता है तो पूरा proper knowledge आपको मिल जाएगा इसमें भी की मतलब कैसे work होता है civil engineering के एक तो ना लड़कियों के लिए civil engineering की मैं बात करना हूँ तो लड़कि गल्स के लिए I think civil engineering उतना अच्छा नहीं जितना other branches civil engineering में क्योंकि आपको liver type की लोगों को भी face करना होता है तो मेरी ख्याल से थोड़ा सा ओड है जो बहुत soft level की girls होती है वो जो है वो मतलब बहुत क्या बोलते हैं कि मतलब normal mind से होती है वो उनको थोड़ा सा heavy बनना पड़ता है क्योंकि यह industry है ऐसी है civil की और जहां तक आप पैसे की बात करें पैसा भरवर के चाहे एक design अप्रूव होने में लाखो रुपए मिल जाते हैं और building बनाने में कई अर्वो रुपए पैसे क्या होना दूसरी बात हम कर लेगी जो government sector में civil engineering की job के लिए civil engineering के government sector में भी बहुत सारे scopes है और PWD जो एक अच्छा option होता था civil के लिए जिसमें लोग कहते थे नहीं यार इसमें पैसा है उसके लोगा जो हमारी महारतन कंपनी नौरतन कंपनी एंटी PC, BHL, GLCL, Bail इसम आप किसी के अंडर में पहले काम करो चाया polytechnic की हो चाया बीटेक की हो किसी के अंडर में रह के पहले काम सीखो जब तक आप काम नहीं सीखोगे ना salary के पीशे भागो ना किसी और चीज के पीशे भागो एक पर काम आप सीख लिए ना कि कैसे civil engineer work करता है civil में क्या क्या देख लीजिए और गल्फ कंट्री से युनाटेट कंट्री से वहां पे भी सिविल इंजिनर का इसको बहुत जादे है इंडिया में थोड़ा सा डाउन हुआ जब से रिल स्टेट के मार्केट डाउन हुए यह कंस्रक्शन कम हुए है पैसे लोगों के पस हुए है डीमान इ यह नहीं हुग गया कि बिल्कुली जॉब नहीं मिल लाया थो वीडियो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें मेरे बहुत सारे दोस्ता से कर रहे हैं मेरे seniors IIT से भी pass out है एक दो मेरे दोस्त है कि civils से pass out अच्छे पोजीशन पे भी है कभी मिलेंगे तो उनका भी अपने चैनल पे interview डालेंगे या live streaming भी करेंगे तो में दोस्तों ये भी video अपने के लिए help लोगा thank you, जैन, नमस्कार दोस्तों